सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग एंड welcome back. ये हमारा मेरे ख्याल से तीसरा पार्ट है Kings And Kingdoms का। तो इसके पहले हम लोगों ने दो पार्ट देखे, तो वो आप लोग 300 लोग देखे हैं तो वो काफ़ी है मेरे लिए, बिकॉज छत्तीसगढ़ से मैं उतनी उम्मीद और क्या करें हम लोग जितने हम देखते हैं ऑनलाइन वाले। तो मैंने सोचा कि चलो तीसरा पार्ट बना लिया जाए। एंड इस पार्ट में हम करेंगे कलचुरी के सारे राजा महाराजाओं का जिक्र, ठीक है। तो बस बैठिए आराम से और मज़े लीजिए। ये पूरी चीज़ हिंदी में है, बस सामने में थोड़ा प्रेजेंटेशन का कारण मैंने इंग्लिश लिखा है। ओके, तो पहला क्वेश्चन जो है, कलचुरी जो वंश था वो छठवीं शताब्दी में चालू हुआ था। इनका जो पूरा ओवरऑल कार्यकाल है वो 500 से 1700 तक के बीच में था, ठीक है। तो जबलपुर के जो माहिष्मती ब्रांच है वहाँ की थी ये, त्रिपुरी ब्रांच जो है वहाँ पे है ना। फिर नौवीं शताब्दी में छत्तीसगढ़ में आए इन लोग। पहले क्या था, जो कोकाल देव था उस वो जो है बेसिकली मेन त्रिपुरी ब्रांच उसने स्थापित की थी। उसका जो पुत्र था जो कि शंकरगढ़ बन, वो जो है शंकरगण, गण है, ठीक है, शंकरगण है। Let me clarify it, Shankargan Mugdhatung, ठीक है। उन्होंने जो बन राजवंश के जो राजा थे विक्रमादित्य को परास्त किया। फिर क्या किया, और परास्त करके बोल दिया ठीक है परास्त पर तो वहीं पर रहे, वो वापस चले गए। फिर उस समय क्या हुआ था, पाली जो कोरबा में था ये सब काम, और जो चैतुरगढ़ में जो क्या बोलते हैं हमारा महामाया मंदिर है वो बनवाया, वहाँ पे तालाब भी बनवाया, तो वो सब हुआ। अब फिर आए हमारे दो हीरो, कलिंग राज और कमल राज। अब देखिए कई लोग, दो बुक्स हैं, दो बुक्स में अलग अलग दिया है। जैसे जो मैं बता रहा हूँ, मेरे पास जो पटेल और टुटेजा की जो बुक रहती है बिलासपुर में, तो एक बुक में दिया है कि दोनों का जो कार्यकाल था वो समकालीन थे इन लोग, और टुटेजा में, पटेल में ऐसा दिया है कि जो कमल राज थे वो 1000 से 1020 तक थे और कलिंग राज जो थे वो 1020 से 45 तक थे। तो आपको जैसा डेटा लेना है आप ले सकते हैं। अब 11वीं शताब्दी में कलिंग राज ने तुम्मन में राजधानी बनाई। इस समय तक पूरे दक्षिण कौशाल में ये जो राजवंश था वो फैल गया था। ओके, सो अब आते हैं कलिंग राज के बाद रत्नादेव। तो ये इनका जो कार्यकाल था वो था 1045 से 65 तक, तीस बीस साल का कार्यकाल था। इन्होंने नोलाला जो है वो कोरन मंडल वजू वर्मा की बेटी से शादी की और 1050 सन में इन्होंने रतनपुर जो कुबेरपुर कहा जाता था उसको कैपिटल बनाया, वहां पे महामंदिर, महामाया मंदिर की स्थापना की, ठीक है। इनके बाद आते हैं पृथ्वीदेव। इनको सकल कोसलाधिपति बोला जाता था। इन्होंने पृथ्वीदेश्वर टेम्पल बनवाया और तुम्मन में बनवाया था, और इनको 21,000 गांव का मालिक बना आ, बोला जाता है इनको। हालांकि अभी छत्तीसगढ़ में 21,000 गांव है नहीं, पर फिर भी।
फिर चाट नुशुक जो कि क्या होता है, चाटु नुशुक जो होता है वो चार डंडे का जो मंडप होता है उस बंकेश्वर मन, तुम्मन मंदिर के में जो मंदिर है वहां बनवाया। पृथ्वीदेव के बाद आते हैं जाजल्य देव प्रथम। ये पंचानवे से 1120 तक थे, मतलब 35 साल तक, 25 साल तक ये राज किए। ये इनका जो सेना कमांडर था वो जंग, जगतपाल था। इन, इन्होंने जो छिंदाकनाक डायनेस्टी है, ये जो राजवंश है, उसके जो राजा सोमेश्वर को हराया था। फिर इन्होंने उड़ीसा को भी के राजा को भी हराया था। फिर त्रिपुरी से ये अलग हो गए थे कुछ समय के लिए। इसी का अलग कैसे हुए कि इन्होंने खुद का सोने का सिक्का लगा निकालना चालू किया। इनको गजा सरदुल भी बोलते थे। ये क्यों बोला जाता है, जो हाथी का मारने वाला। तो जाजल्यपुर इन्होंने बसाया, जिसको जांजगीर के नाम से जानते हैं हम लोग। एंड सोने के सिक्के और तांबे के सिक्के हमको पता है हम लोग इसने जो त्रिपुरी से अलग करने के लिए करे। एंड पाली के शिव मंदिर का जीर्णोद्धार इन्होंने करवाया, जिसको स्थापित किया था कोकाल देव के बेटे शंकर गण मुग्धतुंग ने, है ना। तो अब आते हैं रत्नादेव टू। ये ग्यारह सौ बीस से ग्यारह सौ पैंतीस तक थे, ठीक है। तो इनके समय में जो अनंत वर्मन चोट गंग है, ये गंग वंशज हैं, इनको इन्होंने हराया था। ये फिर शिव नारायण से बाहर भाग गए थे। त्रिपुरी कलचुरी के अधीन था उस समय। त्रिकालंगिपति बोलते थे और सोने और चांदी के सिक्के जलाते थे, ठीक है। अब पृथ्वीदेव इस समय भी मेरे ख्याल से रहता वो अनंत वर्मन वापस आया। इस समय इतनी बुरी तरह हारा कि वो सियन उस तरफ से ही बाहर निकल गया, मतलब आपके सरोवर, सरोवर बोलता हूँ, नदी तरफ से ही। बाकी पृथ्वीदेव जो थे वो 35 से पैंसठ तक थे। कलचुरी राजवंश का सबसे ज्यादा सबूत इनके लिए ही पाया जाता है। बेसिकली इनके बारे में बहुत सारे रिपोर्ट्स हैं। इन्होंने नाग, नागरकोट को नष्ट किया, ओके। फिर जगतपाल जो थे वो इनके खास थे। हालांकि जगतपाल जो थे पृथ्वीदेव वन के ज़्यादा थे, इनके इन, ये वाला जो है वो गलत है। लेकिन इन्होंने राजीव लोचन मंदिर का रिनोवेट किया था इन्होंने, ठीक है। तो this this option wrong is wrong. And इन्होंने क्या किया, सारंगढ़ जीता, कांकेर जीता, ब्रह्मकोट जीता। सारंगढ़ को पहले क्या बोलते थे, सारंगढ़ ही बोलते थे, सहारानगढ़ बोलते थे। कांकेर को कांकराय बोलते थे, ब्रह्म ब्रह्मरकोट मतलब बरसूर, ओके। अब आते हैं जालजल्य देव द्वितीय। इस समय ज्यादा कुछ हुआ नहीं था। त्रिपुरी के जो जयसिंह थे उनका असफल आक्रमण हुआ था। ये कहाँ पर बताया गया है हमको, मल्हार का जो इंस्क्रिप्शन है वहां पे लिखा गया है, दिखाया गया है। फिर इनके बाद आते हैं जगत देव। ये जाजल्य देव द्वितीय के भाई थे।
ठीक है, और इन्होंने गंग रूलर से बाहर निकले ये उनके सप्रेशन से। और रत्नादेव तृतीय, ठीक है, रत्नादेव तृतीय गंग रूलर मतलब वही शंकर, ये जो हमारे अन, अनंत वर्मन जो है ना चोट गंग वो। तो अब रत्नादेव तृतीय ये भी 20 साल इनका कार्यकाल रहा, ये जगतदेव के पुत्र थे। अब गंगाधर राव जो थे प्रधानमंत्री थे इनके समय, जो उड़ीसा के थे, ब्राह्मण थे। लखनेश्वर मंदिर खरौद का जीर्णोद्धार कराया गंगाधर राव ने, साथ ही साथ एक वीरा माता मंदिर भी बनवाया। फिर आते हैं प्रताप मल्ला, ये ग्यारह सौ अंठानवे से बारह सौ बाईस तक थे। इनके दो पुत्र थे, जसराज और यशोराज। और ये एक तरह से डार्क पीरियड बोला जाता है, दो सौ से ढाई सौ साल तक डार्क, इनके बारे में कुछ भी नहीं मिला गया है अभी तक। अब बोलते हैं बाहरेंद्र साई या बाहर से आए, एक तरह से इनको ऐसा बोला जाता है। तो ये चौदह सौ अस्सी से पंद्रह सौ पच्चीस तक थे। इन्होंने कोसगाई माता मंदिर को बनवाया और रतनपुर से कोसंगा इन्होंने ट्रांसफ़र कराया किसको, कैपिटल को, छुरी कोसगाई बोल सकते हैं आप उसको, जो मॉडर्न नेम है उसका। अब इसके बाद आते हैं कल्याण साई, ये पंद्रह सौ चौवन से इक्यासी तक थे। इनके बारे में यह है कि रेवेन्यू जो पुस्तिका होती है ना, राजस्व पुस्तिका, प्रशासनिक प्रशासनिक व्यवस्था, राजस्व एवं सैन्य व्यवस्था, ये सब बहुत अच्छी थी। तो इनके कारण ये अकबर के दरबार में आठ साल तक थे। इस चीज़ की बहुत ज़्यादा फेमस थे ये कल्याण साई। फिर ब्रिटिश अफसर जो थे वो चिज्म बोलते हैं, उन्होंने अठारह सौ अड़सठ में जो जमींदारी सिस्टम है ये इनके बिना पे ही बनाया, जो छत्तीसगढ़ जो बनाया था, थर्टी सिक्स गढ़ जो बनाए थे बेसिकली। इन्होंने क्या किया था, जगन्नाथ स्वामी टेम्पल मंदिर को भी बनवाया था। फिर आते हैं लक्ष्मण साई, इन्होंने देश बही तैयार की पंद्रह सौ तिरासी में, जिससे राज्य का जो लगाया हुआ टैक्स का विवरण है, तलुकदार की सूची भी इन्होंने तैयार की। और ये उनके पिता थे। जब पिता का मस्त क्या बोलते हैं, राजस्व पुस्तिका तैयार किया, इसने भी कुछ करना ही था, बाप का गुण तो जाता ही ना कहीं ना कहीं। फिर आते हैं तखत सिंह, ये जैसे सोलहवीं शताब्दी, जो सत्रहवीं शताब्दी के अंत में आए थे ये, और तखतपुर बनवाया और औरंगजेब के अधीन थे ये एक तरह से। फिर आते हैं हमारे राज सिंह सत्रह सौ छियालीस, इन्होंने राजपुर बनवाया था। गोपाल मिश्र जो थे, जिनकी खूब तमाशा, भक्ति चिंतामणि, ठीक है, नर्मदा अष्टाक, ये सब लिखा है, आ, वो सब इनके अधीन थे। राज सिंह ने औरंगजेब के जो गवर्नेंस को एकदम ठुकरा दिया था। और इन्हीं के जो सरदार सिंह जो है उनके बारे में थोड़ा सा अभिलेख है कि वो सत्रह सौ बारह से इकतालीस तक थे, वो राज सिंह के चाचा थे, ठीक है। फिर हम जानते हैं रघुनाथ सिंह, मोहन सिंह और अमर सिंह। तो ये मैं क्यों ला रहा हूँ, देखिए बेसिक रघुनाथ सिंह तो लास्ट इंडिपेंडेंट कलचुरी शासक थे। इस समय भास्कर पंत आ गए, इनको हरा दिया रतनपुर में। भास्कर पंत ने बोला कि आप राज करो। फिर मोहन सिंह आए। मोहन सिंह जो थी वो जो थे मराठा काल के अधीन में सबसे जो कलचुरी शासक थे वो थे। फिर अमर सिंह भी एक हैं जो सत्रह सौ पचास तक थे, जो रायपुर शाखा थी, लाहौरी ब्रांच थी जो कलचुरी की, उसके वो अंतिम शासक थे। तो ये तीन पॉइंट आपको अच्छे से याद रखने हैं।
सो रायपुर की कलचुरी वंश का हम थोड़ा सा देख लेते हैं, राहुरी शाखा बोलते हैं। ये चौदहवीं शताब्दी में स्थापित हुई थी, रतनपुर की एक रायपुर शाखा थी। केशव देव जो नामक राजा हैं, संभवतः उन्होंने स्थापित की थी, ऐसे बताया गया है। अब रामचंद्र ने रायपुर की स्थापना कैसे की थी? जो उनके पुत्र थे ब्रह्मदेव राय, उनके नाम पे नामांकन हुआ था। अब ब्रह्मदेव राय कौन थे? इन्होंने खल्लारी, खल्लाल वाटिका में अपना कैपिटल बनाया था, बाद में उसे रायपुर किया गया। यहाँ पे जो देवपाल मोची के द्वारा जो नारायण मंदिर है खल्लारी पे, वो भी बहुत प्रसिद्ध है, ठीक है। सो सिंपल सा था। So let me cover it once again, simple से हम समरी कर लिए। अब कलिंग राज और कमल राज है ना, इन लोगों ने आए। कमल राज को बोलते हैं कि ये हजार पच-, अच्छा, हजार प-, बीस तक आए थे। कलिंग राज ने तुम्बन में राजधानी बनाई और रतन, सॉरी, रतनपुर में राजधानी बनाई और आपका पूरा, अ, टेंपल वेम्पल बनवाया। अब रत्नादेव जो थे, रत्नादेव जो थे वो क्या किए, रत्नादेव ने, अ, बेसिकली, अ, अ, नुलाला से मैर-, अ, शादी किया। फिर इन्होंने रतनपुर में को कब, सॉरी, रत्नादेव ने रतनपुर कैपिटल बनाया था, कलिंग राज ने तुम्बल को बनाया था, I am sorry. And Mahamaya temple बनाया, ठीक है। महिषासुर मर्दिनी लाफागर का जो है चित्तौड़गढ़ का उसी टाइप का रेप्लिका बनाया है, है ना। फिर पृथ्वीदेव को सकल कोशलाधिपति बोलते हैं, इक्कीस हजार विलेजेस थे इनके पास। जाजल देव के जगतपाल नोबल, नोबल थे, इन्होंने उड़ीसा के रूलर को हराया था। सोमेश्वर देव जो चिंतागनाक हैं उनको हराया था। कॉपर कॉइन और, अ, वो किया था, क्या बोलते हैं, आ, सोने कॉइन, अपने आप को त्रिपुरी से अलग करने का दावा किया था। फिर आए रत्नादेव। अब रत्नादेव जो थे, आ, उनका आप देखेंगे तो वो ये टू ने क्या किया था, इन्होंने थोड़े अंतर अनंत वर्मन चो-, अ, चोड़गंग को हराया था, जो गंग डायनेस्टी के थे। कहाँ पे हराया था? अम, आ, शिव, शिवरी नारायण पे। इनको त्रिकालंगधिपति बोली जाती थी। इन्होंने फिर से कलचुरी शासक को स्वीकार किया था। फिर पृथ्वीदेव आए थे, इन्होंने सारंगढ़ जीता और राजीव लोचन टेम्पल का, अ, जीर्णोद्धार कराया जो जगतपाल है उनके द्वारा, है ना। इनका जो नोबल था जगतपाल, उनका आर्मी कमांडर था जगतपाल। सॉरी फॉर that अगर आपको थोड़ा सा कंफ्यूज हुए होंगे तो बाकी लोगों को पता होगा, एक तरह से हम लोग का समरी हो गया एक तरह से। फिर पृथ्वीदेव टू तो हम देख चुके हैं। तो उसके बाद जाजल देव टू में एक अनसक्सेसफुल राज सिंह ने, जय सिंह ने जो त्रिपुरी के थे उन्होंने अटेम्प्ट किया, फिर वहां से भाग गए उन लोग। आ, फिर आते हैं प्रताप मल्ला, इनके में जो बेटे थे बस वही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद, अ, जगतदेव हम भूल चुके हैं, जगतदेव आता है इसके बाद। जगतदेव के बाद रत्नादेव टू आते, थ्री आते हैं, जो कि जगतदेव के बेटे थे। इन्होंने ब्राह्मण ऑफ जो गंगाधर राव थे, जिन्होंने, अ, लखनेश्वर टेम्पल खरौद का जो उन्होंने, अ, जीर्णोद्धार कराया था और एकवीरा टेम्पल को बनाया था। फिर आते हैं प्रताप मल्ला, इनके दो बेटे थे, कौन कौन थे? अ, जसराज और, सॉरी नोबल्स बेटे नहीं, नो, जसराज और यशोराज, और ये साहसपुर कॉपर प्लेट में पता चलता है। फिर आया अपना डार्क पीरियड, फिर हम आते हैं कल्याण साई पे, फिर कल्याण साई का राजस्व पुस्तिका, ये सब के चक्कर में, और, और चिश्म जो क्या बोलते ब्रिटिश अफसर थे अठारह सौ अड़सठ में, ऐसे याद करिए। पंद्रह सौ तिरासी अब लक्ष्मण साई, इन्होंने देश भाई बनाया, tax collection this and that. Takhat Singh ने सत्रहवीं शताब्दी के अंतिम चरण में आपने तखतपुर बनाया, राज सिंह ने राजपुर बनाया, सरदार सिंह जो थे वो हीरो थे, राज सिंह के समय गोपाल मिश्र जो थे वो आए। फिर रघुनाथ जी जो थे अंतिम इंडिपेंडेंट, मोहन सिंह मराठा के अंदर रतनपुर ब्रांच से, अमर सिंह रायपुर शाखा से। तो guys it was very simple, thank you very much, and if you find any mismatch please let me know. And I know थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हुआ, जैसे ये जगतपाल का हुआ थोड़ा बहुत, तो आप लोग उसको प्लीज़ उसमें कंफ्यूज मत होइएगा, आप लोग के पास खुद के नोट्स हैं उसमें से चेक कर लीजिए। मैंने आपको एक सिंपल सा फ्लो बता दिया, इसमें से आपको बहुत अच्छे से पूरा एक बार में रिवाइज हो जाएगा। So all I want you to do is please do this things, that's the only thing I want you to do. You, बहुत सारे वीडियोस बने हुए हैं, सब चीज़ फ्री में, because ये सब मेरे ही नोट्स हैं, मैं नहीं चाह रहा कुछ चीज़ बेचूं बेचूं, मतलब वीडियोस एटलीस्ट जो कि मैं नोट्स बना के दे रहा हूँ आपको। तो आपको सब्सक्राइब करना है, okay, and you can find other videos here. So have a nice day.